एक भाई साहब बड़े उम्दा तरीके से पूछ रहे हैं कि Be-Khud किसे कहते हैं, Be-Khud किसे कहते हैं? Be-Khud उसको कहते हैं भाई जो अपने आप से बेगाना और बेखबर हो जाता है, उसको Be-Khud कहते हैं, समझे कि नहीं? जो अपने आप से बेखबर हो जाता है, तो वैसा आदमी बहुत कम मिलेगा जिसको अपने आप से जो बेखबर रहे। अपने आप से जो बेखबर रहे वैसा आदमी बहुत मुश्किल से मिलता है। हम्म, अपने आप से बेखबर रहने का मतलब क्या हुआ, बुझ रहे हैं? नहीं बुझ रहे। हाँ, अपने आप से बेखबर रहने का मतलब ये है कि वो गुम रहता है, याद इलाही में हमेशा गुम रहता है, उसको कुछ ज़्यादा सुध बुध नहीं रहता। और हाँ, और वो आदमी क्या कहता है जानते हैं?
उसके अलावा कुछ नहीं करता।
वैसा आदमी क्या कहता है कि मैंने औरों से सुना हूँ कि परेशान हूँ मैं, मुझे अपनी होश नहीं, मैं क्या हूँ क्या हूँ नहीं हूँ, मैंने दूसरों से सुना है कि परेशान हूँ मैं। वैसा आदमी मिलेगा? तो वैसा आदमी जो है वो समझ लीजिए वही Be-Khud है, यानी जो अपने आप से बाहर है।
तो पता नहीं।
हाँ, अपने आप से बाहर है। तो कभी-कभी गलबा, गलबा हो जाता है आदमी को, लेकिन वैसा सब आदमी नहीं कर पाता। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर थोड़ी देर के लिए तुम अपने आप से जुदा हो जाओ तो ये हजारों बरस के इबादत से बढ़कर। अपने आप से जुदा कैसे हो जाएगा? हाँ, तो वो बहुत कड़ा चीज़ है, वो अल-, आसान चीज़ नहीं है। हाँ, अपने आप से, तो जब अपने आप से जुदा होइएगा ना, तब जा कर के आप अपने आप को बाहर देखिएगा कि अच्छा वो देखिए मेराजुद्दीन चला जा रहा,
हाँ।
नहीं समझे, वो देखिए मेराजुद्दीन चला जा रहा, हम इधर हैं। मतलब आपका रूह अलग है और आपका नफ्स अलग है। अपने नफ्स से अपने आप को अलग कर लेना, यही अपने आप को खुद से अलग करना है। और वही आदमी जो है नफ्स से बाहर निकल जाता है तो Be-Khud हो जाता है। मतलब ये हुआ कि वो जो है आ, क्या हो जाता है, benafs हो जाता है। खा रहा है मगर जीने के लिए, अपना लज्जत उसका दुनिया से निकल गया, टेस्ट बडी उसका सब खत्म हो गया, तो वैसा आदमी Be-Khud कहलाता है। और वो आदमी जो होता है ना, वही कामिल होता है। कामिल का सबसे बड़ा पहचान यही है, हमने कई बार बयान किया, कामिल का पहचान यही है कि उसको अपने नफ्स का जर्रा बराबर होश नहीं रहेगा और अपना नुकसान और फायदा से उसको कोई मतलब नहीं है। उसको फायदा हो रहा कि नुकसान हो रहा वो नहीं जोड़बन करेगा, वो हो गया Be-Khud, वो हो गया benafs.
अब जैसे अब अब बात निकल, देखिए कहते हैं ना कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, वही बात। हजरत उमर के पास एक जंग से जीत करके ला करके दो चीज़ दिया। उनके ज़माने में जंगें बड़ी बड़ी हुई है, तो बहुत दूर दूर तक इस्लामी सल्तनत मतलब जीता गया। तो एक जंग से लौट करके उनके सारे फौज अफवाज जो थे सिपा सालार आए, और जो जंग जीतने के बाद जो माल गनीमत लिया जाता है तो उसमें से कुछ लौंडियाँ, कुछ और लड़कियाँ, कुछ माल, सब प्रॉपर्टी सब मिलता है, सब लूट करके लाया जाता था, मतलब जमा करके वो ला करके रखा जा, दिया जाता था मदीने में।
वाला का काम
हाँ, मदीने में जो सरगना है उनको देना है, उसको पेश किया जाता है, वो दारुल सल्तनत में डाला जाता था। तो वैसी सूरत में क्या हुआ कि एक जगह से जीत करके आया तो एक हसीन औरत को जीत के लाया, बिल्कुल कुंवारी, और एक प्याली में एक बढ़िया एक जहर, दो चीज़ वो लाया वहाँ से, मतलब जो मिला माल गनीमत में, तो ला के हुजूर हज़रत उमर को दे दी। हज़रत उमर ऐसे मस्जिद में ज़मीन में लेटे हुए थे टेक लगा करके, कहा कि हुजूर हमने जो है ये दो चीज़ें आपके लिए तो आ, लाया है। बहरहाल हमको लगता है कुछ गलती कर रहे हैं कि शायद किसी ने तोहफ़ा भेजा था या माल गनीमत, माल गनीमत था, माल गनीमत था या किसी बादशाह, हाँ तो तोहफ़ा भेजा था।
नहीं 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 सही बोल रहे थे। हाँ मांगे लगी। बादशाह की लड़की थी।
तो बहरहाल हम मिस कर रहे हैं, जो भी हो, लेकिन ये दो चीज़ें कहीं से आई। पहली चीज़ हसीन औरत और दूसरी चीज़ और एक जहरीला जहर, बहुत हज़ार हलाहल, माने जिसको चख ले एक बार आदमी तो फिर पानी नहीं मांगे। दो चीज़ें ला करके दिया। हज़रत उमर ने कहा कि अच्छा ये दो चीज़ें लाए हो, मेरे लिए लाए हो, मेरे लिए भेजा गया। हम कहा हाँ। उन्होंने कहा हाँ। कहा कि देखो ये तो बहुत खूबसूरत औरत है, ये तो मेरे किसी काम का नहीं है। गुलाम को बुलाया अपना, कहा कि देखो जी खूबसूरत है। कहा हाँ हुजूर बड़ी खूबसूरत। कहा कि ले जाओ इससे निकाह कर लेना। वो लेके चला गया, उससे निकाह कर लिया। कहा कि ये जहर, हाँ ये मेरे लायक चीज़ है हुजूर, ये दुश्मन को देने के लायक है, जिस दुश्मन को आप दीजिएगा पानी नहीं मांगेगा हुजूर। कहा कि सबसे बड़ा न, मेरा दुश्मन कौन है, कौन है, कौन है? सबसे बड़ा दुश्मन तो मेरा नफ्स है, यानी मैं खुद हूँ, मैं अपना दुश्मन मैं खुद हूँ, इसलिए लाओ हम अपने पी लेते हैं इसको। बस जहर को उठाए और गड़गड़ा करके डाल लिए पूरा मुंह में। अब वो, वो जो आदमी है ना जो दे रहा था वो तो पसीने पसीने हो गया। बोला आ ये क्या, ये तो उतना भारी भयंकर जहर को पी गए तो तुरंत मर जाएंगे ही, तुरंत पार हो जाएंगे। तो बाप रे बाप क्या कर रहे हैं, तो सही मानों में दीवाना।
हम लोग कहते हैं ना कि सहाबा सहाबा कैसे होते थे, देखिए। एक किसी बुजुर्ग ने लिखा कि सहाबा अगर इस जमाने में होते तो तुम लोग उनको सहाबा नहीं समझते, तुम लोग उनको पागल दीवाना कहते। और तुम लोग उनके जमाने में होते हो तो तुम लोगों को मुसलमान ही नहीं वो समझते, जिस तरह से रहते हो तुम लोग। पता नहीं समझ में? हम लोग अगर सहाबा के जमाने में होते तो वो हम लोग को मुसलमान नहीं समझते, ऐसे मुसलमान होता है, ऐसे मुसलमानी चलेगी। और उनके, वो अगर हमारे जमाने में आ जाते ना तो हम लोग कहते अरे ये पागल दीवाना ऐसा सहाबा है जी। मतलब आपको यकीन नहीं होता कैसे वो लोग जीते। हम लोग खाली किताब में ना पढ़ते हैं, उसकी जिंदगी देखिए ना उनकी। अब देखिए यही हरकत जरा देखिए, इसको जरा बढ़िया से उसका सिनेरियो सामने में रखिए, हैं, इसका पस मंजर रखिए सामने, हम देखिए कि क्या मैंने कैसा माहौल रहा होगा। जहर अपने पी लिए, हसीन औरत को गुलाम को दे दिया, बोले, पागल है ना होगा, अच्छा आदमी करेगा ऐसे, पागल है, जहर को पिएगा जी, कोई जहर पिएगा? नहीं पिएगा। तो क्या हुआ जानते हैं, पी गया तो क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ। आए हुजूर जहर पी गया, जहर पी गया तो क्या हुआ, कुछ नहीं। सब ईमानी जज्बात और रूहानियत कितना था उन लोगों के अंदर जानते हैं। रवायत में आता है कि सिर्फ पसीना आया हजरत उमर को और कुछ नहीं, कुछ नहीं हुआ। अब देखिए मौत जहर में है कि वक्त मुकर्ररा आने पर है, सो बताइए, बात समझ में आ रही है? यानी जहर पीने के बाद भी हजरत उमर का वफात नहीं हुआ। बहरहाल हम उधर नहीं जाएंगे तो दूसरा टॉपिक हो जाएगा, उस टॉपिक पर लौटिए। Be-Khud आदमी कहाँ है? ऐसा होता है Be-Khud आदमी जिसको अपना परवाह नहीं है कि हम मरेंगे कि बचेंगे, अपना सबसे बड़ा दुश्मन अपने आप को समझ रहा है, वो अपने नफ्स को सबसे बड़ा दुश्मन समझ रहा है, और जो फायदा का चीज़ है वो दूसरे को दे दिया, जो घाटा का चीज़ है अपने ले लिया। ऐसा होता है Be-Khud, ऐसा होता है benafs इंसान। ऐसा आदमी ढूंढोगे तो कहाँ मिलेगा? ढिबरी बार के खोजोगे तो मिलेगा, हैं? हाँ, मगर हमारे पीर ऐसा ही आदमी थे, हम अपने आंखों से देखे उनको, आप भी देखे होंगे, हैं। एक बार उनको सांप काट लिया ना तो चादर तान के सो गए। दादा हुजूर सांप काट लिया तो चादर तान के सो गए। हम लोग सांप काटिएगा तो क्या कीजिएगा, हम लोग को सांप।
बेहोश हो जाए।
<laughs> तो कहने का मतलब कि उनको अच्छा बवासीर हुआ था तो अपने से ऑपरेशन कर लिए थे जी, वो आदमी कौन कर सकता है सिवाय Be-Khud आदमी को कोई दूसरा नहीं कर सकता।
बादशाह पर क्या
पागल दीवाना Be-Khud बेसुध benafs आदमी जिसको अपनी जिंदगी से जर्रा बराबर प्यार नहीं हो वही ना कर सकता है सब। तो वैसा आदमी जो होता है ना जांबाज, वही सब बड़ा बड़ा फतह भी करता है। हमने सब तो जिस ने खुनमा कटो तो बाप रे चिल्लाए लगे नहीं, ये रास्ता में चलना इतना आसान है।
हमें किए थे
कौन कौन समस्या नहीं आता है आदमी को, एकदम अपने आप से गुजार के एकदम जो है मलिया मेट कर देगा आप। ऐसी इस रास्ता में चलना इतना आसान होता तो सब वली अल्लाह होता। <laughs> तो भाई देखिए, Be-Khud होना कितनी बड़ी बात है। और अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला आपको Be-Khud aur benafs बनाए, इसलिए कि जो Be-Khud aur benafs हो गया वो हंड्रेड परसेंट वली अल्लाह हो गया, कोई उसको रोक नहीं सकता है। लेकिन ये तालीम जो है ना, बहुत सख्त तालीम है, लेकिन अल्लाह के फजल करम से हम लोग थोड़ा थोड़ा उसका प्रैक्टिस करते हैं, धीरे धीरे चलो भाई चलो भाई चलो भाई।